नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। उम्मीद करता हूँ आप अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे BSTC Counselling 2021 के बारे में, जो अभी लेटेस्ट अपडेट अपडेट आई है उसके अनुसार जो फर्स्ट कॉलेज अलॉटमेंट लिस्ट है वो जारी कर दी गई है। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है और आप रिज़ल्ट कैसे चेक करें, और जो रिज़ल्ट अगर आपको जो कॉलेज मिल गया है उसके बाद में जो ऑनलाइन काउंसलिंग की जो प्रोसेस होगी वो कैसे करवाएं, तो इन्हीं सब के ऊपर आज डिस्कस करेंगे। और जानकारी देने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, जिससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा और जो भी आपके डाउट हैं वो आप comment बॉक्स में भी पूछ सकते हैं, जो क्वेश्चन है वो आप comment बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट dled.com पे अभी जो कैंडिडेट्स के लिए नया नोटिफिकेशन आया है उसमें इंस्टीट्यूट अलॉटमेंट रिजल्ट और जो दूसरा अभी नया आया है अध्यापक शिक्षा संस्थान या संस्थान प्रवेश हेतु ऑनलाइन रिपोर्टिंग कैलेंडर के संबंध में, ये दो नए अभी लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किए गए हैं। जो इस जो फर्स्ट वाला है, ऊपर वाला जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें जो भी आपकी प्रोसेस रहेगी उसकी डेट और प्रक्रिया कैसे पूर्ण करवानी है वो इसमें बताया गया, उसका टाइम ड्यूरेशन बताया गया। और जो सेकंड वाला है इंस्टीट्यूट अलॉटमेंट रिजल्ट, इसमें आप अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं कि आपको कौन सा कॉलेज मिला है और इसमें ही आप अपना रिजल्ट चेक कर पाएंगे। तो जैसे ही आप इंस्टीट्यूट अलॉटमेंट रिजल्ट इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास जो इंटरफेस आएगा दोस्तों वो इस तरीके का इंटरफेस आएगा। इस तरीके का इंटरफेस आपके पास आएगा जिसमें आप रोल नंबर, यहाँ पे आप अपना रोल नंबर डालेंगे और जो सेकंड वाला बॉक्स आएगा उसमें एप्लीकेशन नंबर डालेंगे और जो थर्ड वाला आएगा उसमें डेट ऑफ बर्थ डाल के आप गेट अलॉटमेंट रिजल्ट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो कॉलेज अलॉटमेंट हुआ है तो वहाँ पे वो शो कर देगा और आपका रिजल्ट यहाँ पे शो कर देगा। तो यहाँ से आप अपना कॉलेज अलॉटमेंट रिजल्ट देख सकते हैं। अब इसके बाद में आता है कि आपको कॉलेज अलॉट हो गया, फिर आगे की जो प्रक्रिया होगी वो किस प्रकार पूर्ण करनी है, तो उसके बारे में भी दोस्तों इसी वीडियो में आपको पूर्ण जानकारी प्रदान कर दी जाएगी। और आप इसी वीडियो के comment बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि, कि आपके कितने नंबर थे, आप किस कैटेगरी से थे और आपको कॉलेज अलॉटमेंट कहाँ पे हुआ, तो ये आप comment बॉक्स में ज़रूर बताइए। अब इसके बाद में बात करते हैं जो आगे काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है वो किस प्रकार की जाएगी। इसी के साथ में अभ्यर्थियों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना जारी की गई है, जो प्री डीएलएड परीक्षा 2020 के परिणाम उपरांत प्रवेश हेतु दिनांक 26/10/2020 से अधिकृत वेबसाइट pre D L Ed dot com पर जारी ऑनलाइन काउंसलिंग प्रक्रिया संपन्न होने के बाद संस्था आवंटन जारी किया जाता है। संस्था आवंटन की सूचना अभ्यर्थियों के लॉगिन व मोबाइल नंबर पर प्रेषित की जाएगी। तो ये आपके जो मोबाइल नंबर हैं वहाँ पर भी आपको मैसेज के थ्रू इसकी इन्फॉर्मेशन प्रदान कर दी गई है। अभ्यर्थी अपने स्वयं के लॉगिन से संस्था या संस्था आवंटन पत्र प्राप्त करेंगे तथा ऑनलाइन संस्था संस्था रिपोर्टिंग का चरणवार कार्यक्रम निम्नानुसार होगा।
अब आपको जैसे कॉलेज अलॉटमेंट हो गया तो उसका जो कार्यक्रम है वो किस प्रकार होगा, आपको कितनी फ़ीस जमा करवानी होगी, उसकी जो डेट है वो कब तक की है और आप किस माध्यम से जो फीस है वो जमा करवा सकते हैं। तो इसमें जो दी गई है ऑनलाइन काउंसलिंग के चरण में वो शुल्क राशि दी गई है आपको तेरह हज़ार पाँच सौ पचपन रुपये। ये शुल्क राशि का भुगतान आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग के माध्यम से आप जमा करवा सकते हैं। जो इसकी तिथि दी गई है वो है चौबीस बारह दो हज़ार बीस से दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार बीस तक। तो इकतीस दिसंबर तक इसकी लास्ट डेट है, इस डेट तक आप फीस जमा करवा सकते हैं। के लॉगिन के जरिए आवंटित अध्यापक शिक्षा संस्थान में प्रवेश के लिए ऑनलाइन दस्तावेज अपलोड करना होगा। तो इसमें आपको फिजिकली कॉलेज में नहीं जाना होगा और इसकी डेट भी पच्चीस बारह दो हज़ार बीस से इकतीस बारह दो हज़ार बीस तक के बीच में दी गई है। आप जैसे ही फीस जमा करवाते हैं तो उसके बाद में आप अपने डॉक्यूमेंट भी अपलोड करवा सकते हैं। अगर आपको डॉक्यूमेंट से रिलेटेड अगर कोई किसी तरह का इश्यू है तो आप comment बॉक्स में आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं। संस्था द्वारा स्वयं के लॉगिन से आवंटित अभ्यर्थियों के दस्तावेज का प्रमाणीकरण करना। अब जैसे ही आप दस्तावेज़ अपलोड कर देंगे उसके बाद में जो आपको कॉलेज अलॉट हुआ है उसी कॉलेज के टीचर्स के द्वारा वहाँ पे जो आपके डॉक्यूमेंट है उनका सत्यापन किया जाएगा, उनको वेरीफाई किया जाएगा और जो उसकी डेट है वह 25 दिसंबर से 1 जनवरी 2021 तक। तो इसी के दौरान वो आपके डॉक्यूमेंट सारे चेक करेंगे और फिर बाद में जो अगला चरण है उसमें बताएगी ऑनलाइन दस्तावेज सत्यापन उपरांत अभ्यर्थियों द्वारा स्वयं के लॉगिन से संस्थान में प्रवेश के लिए ऑनलाइन रिपोर्टिंग हेतु वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग स्लॉट की दिनांक एवं समय बुक करना। तो इसमें आपको फिजिकली नहीं जाना होगा, इसमें आपको जो संस्थान है उसके द्वारा एक स्लॉट दिया जाएगा, टाइम और डेट बताई जाएगी कि आप इस टाइम और डेट को आप वो सेलेक्ट कर लीजिए और उसी के दौरान आपको ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ही आपका सत्यापन किया जाएगा। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद में जैसे आपसे कुछ बेसिक डिटेल्स पूछी जाएगी, वहाँ पे आपका नाम, पिताजी का नाम या आप क्या करते हैं, तो ये बिल्कुल नॉर्मल सी चीज़ें आपसे पूछी जाएगी। तो इसका भी जो टाइम है वो है बारह दिस पच्चीस दिसंबर से एक जनवरी 2021 के बीच में। आपने जैसे ही अपना समय या स्लॉट बुक कर लिया, अब उसके बाद में अभ्यर्थी द्वारा जो चयनित वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग स्लॉट है उसमें संस्था और अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन समन्वय स्थापित कर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग द्वारा रिपोर्टिंग करना होगा। ये है रिपोर्टिंग, ऑनलाइन रिपोर्टिंग। ये आप चौबीस बारह से एक जनवरी के बीच में कभी भी कर सकते हैं, क्योंकि जो आपको टाइम स्लॉट दिया जाएगा और जो दिनांक दी जाएगी उसी में ही आपको फिजिकली जाना नहीं होगा, आपको ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ही आपको रिपोर्टिंग करनी होगी। डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएंगे, उसके बाद सत्यापन होगा, आपको टाइम स्लॉट लेना होगा और टाइम स्लॉट के बाद में आपको वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू रिपोर्टिंग करनी होगी, आपको जाना नहीं होगा। अब जो लास्ट जो चरण दिया गया उसमें संस्था द्वारा ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से अभ्यर्थी की ऑनलाइन रिपोर्टिंग के प्रमाणीकरण पश्चात अभ्यर्थियों द्वारा स्वयं के लॉगिन से प्रोविजनल प्रवेश स्लिप प्राप्त किया जाएगा। तो इसमें जैसे ही आपने स्लॉट लिया, आपका जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा रिपोर्टिंग कर दिया आपने, फिर उसके बाद में प्रमाणीकरण करके आपको कॉलेज की तरफ से प्रोविजनल एडमिशन स्लिप प्रोवाइड करवा दी जाएगी और वो आपको ऑनलाइन ही मिलेगी। आपको कॉलेज में जाने की ज़रूरत नहीं होगी, वो आपको ऑनलाइन ही मिलेगी। आप लॉगिन करके अपनी प्रोविजनल एडमिशन स्लिप प्राप्त कर सकते हैं। और इसमें बिल्कुल नीचे मेंशन किया गया है कि कोविड नाइन्टीन के चलते किसी भी अभ्यर्थी को प्रवेश प्रक्रिया के लिए आवंटित संस्था में भौतिक रूप से उपस्थित नहीं होना पड़ेगा, सारा सब कुछ ऑनलाइन ही होगा। तो ये बहुत से अभ्यर्थियों को ये डाउट रहता है कि कॉलेज में जाना होगा, तो ये बिल्कुल भी नहीं जाना होगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई हुई। अगर आपका किसी तरह कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।